हलो वाटर साइन्स यानि की कैंसर पाइसे स्कॉर्पियो वेलकम टू माइ यूट्यूब चैनल शुब शुब बोलो आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में थैंक्यू सो मज़ धेर सारा प्यार देने के लिए और मुझे बहुत अच्छा लगता ह है जब आप लोग कॉमेंट्स में बोलते हैं कि मेरा रीडिंग जो है वो maximum number of people सभी के साथ रेजोनेट कर रहा है और मुझे और अच्छा लगेगा अगर इस तरह से ही आप मुझे से प्यार करेंगे मेरे चैनल को भी subscribe करेंगे और हमेशा मेरे साथ बने रहेंगे आज बहुत दिन से रिक्वेस्ट आ रहा था साइन बेस्ट रीडिंग का सो मैं यह स्पेसिफिकली फॉर वाटर साइन्स यारे की चैन्सर पाइसे स्कॉर्पियो के लिए यह रीडिंग कर रहा हूँ सो हम past present future based love reading basically करेंगे बट whatever energy जो भी आएगा मैं बोलता जाओंगा सो यह general सभी के लिए general जो water science है अपना Cancer Pisces Scorpio के लिए यह general reading होगा हो सकता है पूरा reading आपके साथ resonate करें हो सकता है कुछ portion of the reading आपके साथ resonate करें बट अगर मैं आपको दीख रहा हूँ अगर मेरा वीडियो आपके पास आया है तो इस वीडियो में कोई ना कोई message या communication आपके लिए जरूर होगा या guidance होगा तो पूरा वीडियो देखिएगा वीडियो को follow कीजेगा in some situations roles can be reversed also और आप male female कुछ भी हो सकते है आपके partner male female कुछ भी हो सकते है it is a specific cancer Pisces Scorpio water science के लिए let's see what is your current general energy water science what is your current general energy let's see okay oh my god energy is okay we are connected now we got the card okay okay so basically yeah आप बहुत ज्यादा self love self care and self feeling कर रहे हैं अपने उपर focus कर रहे हैं अपने health के उपर अपने खुबसूरती के उपर अपने self worth के उपर बहुत ज्यादा focus कर रहे हैं और आप चाते हैं कि आप एक तरह से center of the attraction बने in some situation you want कि एक तरह से जल्द से जल्द आपकी शादी हो जाए okay और because of this self worth आप अपना जो value है वो समझने लग चुके हैं आप जानते हैं कि बाकियों के बीच में आप best है तो आपको एक अच्छा partner मिलना चाहिए so आप चाते हो after जो भी phase आपका जिंदगी में अभी तक love life में गया है उसके बाद एक successful love life you are expecting now हम basic reading में जाते हैं let's see what is the past present and future for your love situation let's see for cancer Pisces Scorpio water science let's see okay past present and future okay okay so past में जो मैं देख रहा हूँ in terms of love बहुत ही ज्यादा rude, off, cold, detached इस तरह का एक energy दिख रहा है हो सकता है आपके partner इस तरह के थे, हो सकता है आप इस तरह के हो, हो सकता है आप दोनों ही इस तरह के है okay take it how it resonates but someone was very off, cold and detached and that is the reason और बहुत ज्यादा rude बहुत rude, गुसा और मतलब जगरा, जहमेला भी बहुत ज्यादा हुआ आपके बीच में king of swords, three of swords, six of pentacles, four of pentacles, so बहुत ही ज्यादा एक जहमेला, जहमेला, ज्यामा, फाइट बहुत सारा चीज हुआ आप दोनों के बीच में बास्चीत बंध हो गया था, दोनों अपने अपने ego में आ गये थे या फिर आपके partner ने आपको cut off करके बहान निकाला है, because of that, presently आप बहुत ज्यादा pain, दर्द लेके जी रहे हैं, इतना ज्यादा कि मैं बया नहीं कर सकता, कितना, okay, extremely you are hurt, deeply, deeply someone's word, action or intention, आपको बहुत ज्यादा आपका दिल तोर के रख दिया है, उस pain को लेके आप अभी भी चल रहे हैं, but still you are unable to release that pain, you are unable to release those memories, so still आप बहुत ज्यादा hold back करके, चीजों को tightly पकरके आप अभी भी रह रहे हैं, एक तरह से, जो कि और ज्यादा painful है, in future यहाँ पे जो मैं देख रहा हूँ, there is a chance कि चीजों में balance आए, okay, and धीरे धीरे करके सुधार आए, जहाँ पे आपको prioritize नहीं किया गया था, जहाँ पे आपको granted ले लिया गया था, वहाँ पे आपको value दे, इस वज़ए से वहाँ पे six of ones आया था, you want value, आप चाहते हो, you want to be the center of the attraction, जो कि आपको शायद past में नहीं मिला था, but in future, there is a chance कि आपको एक तरह से आपका value जो है, वो आपको मिलने वाला है, okay, there is a chance कि आपका जो exact value है, वो कोई ना कोई आके, कोई भी हो सकता है, past या फिर कोई fresh new energy, but possibility है कि past का जो person था वही, फिर से आपके पास आए, आपको prioritize करे, and जो balance हो चुका था, वो balance आपके जिंदगी में वापस आए, there is a chance, okay, let's see what is the outcome, let's see, outcome क्या है, oh my god, बहुत सारा कार्स, alright, let's see okay, okay, so because already ये double confirmation है, that you are extremely into self-love, self-care and self-healing, अपना self-worth के लिए, you are fighting, अंदर ही अंदर, टूटे हुए दिल लेके भी, आप एक तरह से अपने value को आपने खुद समझ लिया है, के मैं valuable हूँ, and मेरा ये value है, if you want me, you have to give me that value, okay, so ये आपका जो basic energy है, वो यही है, यहाँ पर queen of cups, the devil, three of cups, and ten of cups, okay, अब ये जो devil वाला जो energy है, यहाँ पर outcome के हिसाब से अगर मैं बोलू, someone because of the addiction, attraction, एक तरह से necessity की वजए से जो control करके इनसान को जो खुशी मिलता है, वो control, controlling power, I think someone is not getting that power, and that is the reason I think someone wants you back in their life, so एक तरह से reconciliation, reunion होने के chances है, but आगे जाके ये चीज़, marriage और family तक भी जा सकता है, but जो भी है, because of this addiction और attraction ये चीज़ होगा, अब addiction, attraction का मतलब आपका value देना या नहीं, that is a different thing, but एक necessity की वजए से शायद हो सकता है कि एक reconciliation हो, okay, या दीरे दीरे करके वो family-like एक situation तक जाए, family बोलो तो प्रॉपर family-like, marriage तक या उसके आगे, but reconciliation होने के chances है, okay, अब ये आपको value देने के लिए होगा या नहीं, that is a different question and different thing, but होगा, okay, let's see, let's see what is the guidance from universe, spiritual message and guidance universe की तरफ से, okay जो मैंने तब बोला अभी थोड़ी देर पहले कि एक्षिन वाले कार्ड में कि बिकास अब अदिक्शन और अट्रैक्शन सम्वान वान्स वाले कार्ड में देर इस अब इस अब इस अब इनर्जी फ्रम इस पर्सन तरफ से स्पेसिफिक गाइडन्स है सोच समझ के काम कीजिए if you feel, if you are confused then आपका confused होना justified है क्योंकि यह जो इनसान है यहाँ पे मुझे एक deceptive energy दिख रहा है और यह दिख रहा है कि यह जो इनसान है एक तरह का player किसम की इनसान है ओके? there is a chance कि आगे जाके यहाँ पे third party situation का भी entry हो और जिस वजय से और ज़्यादा यह confused state में आप चले जाओ तो be very clear जब decision आप कुछ भी decision अगर लेंगे be very clear and careful about this person because this person is a trickster is a player okay the magician, the two of pentacles, the seven of swords and three of pentacles be very careful before taking any decisions okay यहाँ पे cheating, deceptive energies, third party के साथ cheating होना आगे जाके बहुत सारा कुछ मुझे दिख रहा हूँ वहाँ पे devil energy था ultimately चीज अच्छा नहीं जाएगा so please be very careful okay so thank you so much for watching this video we'll see you in the next video अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे तो please comments में आज बताएगा तूरंस लेकी आएंगे so thank you so much for watching this video we'll see you in the next video तब तक की ले, take care of yourself